सभी सब्जियाँ हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, लेकिन फिर भी कुछ ऐसी सब्जियाँ हैं जिसमें काफ़ी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और विटामिन तत्व पाए जाते हैं। उनमें से एक है चना। हेलो एवरीवन, मैं राधिका aapka vegchef चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज हम बनाएंगे आलू और चने की सूखी सब्जी।
आलू चने की सब्जी खाने में बहुत टेस्टी लगती है, इसे आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकती हैं।
चना हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है।
चना कार्बोहाइड्रेट, फाइबर और प्रोटीन जैसे पोषक तत्वों के भरपूर होने के कारण कई बीमारियों के खतरे को रोकता है, तो इसलिए हमें चने को अपने डाइट में ज़रूर शामिल करना चाहिए। तो आइए आलू और चने की सब्जी बनाना शुरू करते हैं। आलू और चने की सूखी सब्जी बनाने के लिए हमने ये उबले हुए चने लिए, जिसको हमने रात भर भिगो कर रख दिया था और हमने इनको नमक डालकर उबाल लिया।
दो
उबले हुए आलू लिए हैं, दो बारीक कट किए हुए हमने टमाटर लिए हैं, एक बारीक कट किया हुआ हमने प्याज लिया है, एक तेज पत्ता ले से सात कली हमने लहसुन की ली है जिसको हमने बारीक कट कर लिया है, एक टुकड़ा हमने अदरक का लिया है जिसको हमने बारीक कट कर हमने बारीक कट की हुई हरी मिर्च ली है।
छः लेंगे। और लिया है।
सबसे पहले हम कढ़ाई में ऑयल डालकर गर्म कर लेंगे। इसमें हम वन टेबलस्पून ऑयल डालकर गर्म करेंगे। ऑयल गर्म होने के बाद हम इसमें एक चम्मच जीरा ऐड करेंगे। जीरे को हम भून लेंगे। इसमें एक तेज़पत्ता ऐड करेंगे, किया हुआ लहसुन ऐड करेंगे। इसके बाद हम अदरक भी ऐड कर देंगे, हरी मिर्च भी ऐड करेंगे। उन सब चीज़ों को भी हम भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। अब हम इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। हल्दी को भी हम प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें बारीक कट किए हुए टमाटर ऐड करेंगे। टमाटरों को हम प्याज के साथ अच्छे से मिला सॉफ्ट होने तक पकने देंगे।
टमाटरों को हम लेंगे।
इसमें हम दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे, एक चम्मच हम chole masala ऐड करेंगे और आधा चम्मच हम इसमें अमचूर पाउडर ऐड करेंगे। आप इसमें अपनी मनपसंद के हिसाब से कोई भी मसाले ऐड कर सकते हैं। आप इसमें लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं।
थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे।
अब मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। अब इसमें हम उबले हुए आलू ऐड करेंगे, उबले हुए चने ऐड करेंगे। अब इसमें नमक ऐड के बाद हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड करेंगे।
इसके
अभी हम सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने सब्जी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम सब्जी को ढक देंगे और सब्जी को हम ढक कर सात से आठ मिनट के लिए पकने देंगे।
देखिए हमारी सब्जी पक चुकी है। देखिए हमारी कितनी अच्छी आलू चने की सब्जी बनकर तैयार हुई है। अब हम इसको सर्व करेंगे। आपको वीडियो कैसी लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना। और अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को भी क्लिक करना, जिससे हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। Thank you.